हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे West Indies women versus New Zealand women के बीच यहाँ पे जो सेकंड सेमीफाइनल मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके लिए फिर से फ्री Giveaway रखा गया। एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, उसका आपको आंसर करना और आप फ्री में अमाउंट विन कर सकते हो। वो क्वेश्चन मैं आपसे वीडियो में आगे पूछने वाला हूँ, इसलिए वीडियो से जुड़े रहना। इस वीडियो में एक तो आपको स्मॉल लीग की टीम मिलेगी, वो भी दोनों ही कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग, चाहे टेन प्लस वन हो चाहे seven plus four plus grand league की छः टीम्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। प्लस लास्ट कुछ मैच हमारे ग्रैंड लीग में जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में कुछ शेयर करेंगे। Plus weather news, pitch report, कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी टीम वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस आपके साथ यहाँ पे हम बाई के पिक्स भी शेयर करने वाले हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म में हमारी तरह अच्छा खासा अर्न करना है, विन करना है, ऐसी ऐप चाहिए जिस पे अपना टीडीएस और जीएसटी पूरा हंड्रेड परसेंट बचाना चाहते हो तो आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट होता है। हमारा टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन कैसे करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दो मिनट देख के बड़ा ध्यान से। फॉर एग्जाम्पल आप हमारी किसी भी वीडियो के नीचे जा सकते हो। जैसे आप हमारी जो वीडियो देख रहे हो इस वीडियो के नीचे भी जाओगे तो आपको कमेंट सेक्शन मिलेगा जहाँ पे आप कमेंट करते हो। जैसे इस पर क्लिक करोगे सबसे ऊपर हमेशा आपको एक ब्लू कलर का टेलीग्राम चैनल का लिंक नजर आएगा जहाँ पे आप टेलीग्राम चैनल टेलीग्राम करके लिखा होगा S T T P S Telegram. जैसे इस पर क्लिक करोगे हमारा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, फिर उसको आपको ज्वाइन कर लेना। बिल्कुल फ्री चैनल है हमारा, बिंदास जाके ज्वाइन करो, एक भी रुपये देने की जरूरत नहीं है। अगर आप कुछ बेसिक चीज़ों को फॉलो करोगे तो लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलेगा। बाकी Instagram पे आप हमें फॉलो कर सकते हो। आपको कोई क्वेश्चन पूछना है या मेरे से कुछ पर्सनल चैट करनी है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। अगर जेन्युइन क्वेश्चन हुआ तो मैं ज़रूर आंसर करूँगा। और व्हाट्सअप पे आपको मैं बैकअप के लिए ज्वाइन करके रखो, ये भी फ्री है। तो तीनों लिंक हमारे फ्री है, ज्वाइन करके रखो अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है और अच्छा अर्न करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये देखो, फैंटेसी खेलता तो हर कोई है, बट हर कोई फैंटेसी में इन्वेस्टमेंट को लेकर सीरियस नहीं रहता, इसलिए ज़्यादातर लोग लॉस में रहते हैं। और कुछ प्रूफ्स हैं जो सारी चीज़ें इस वीडियो मैंने बताई है, वीडियो मैंने बनाई है, इस पर चार लाख से ऊपर भी हुए हैं, इतने लोगों ने लाइक करा है। ऊपर आई बटन पर इसका लिंक मिल जाएगा, जाके देख लेना, बहुत कुछ सीख के जाओगे इस वीडियो के। देखो Giveaway क्वेश्चन आपके लिए बताना है आपको, सूजी बेट्स, अमीली कर और यहाँ पे हेली मैथ्यूज, ये तीनों बैटर टोटल कितने रन करने वाले, तीनों का टोटल बताना है। प्राइस स्टैंडर्ड कराएगा, मैक्सिमम एक कमेंट अलाउड है। कंडीशन ये है कि वीडियो को लाइक करना और कमेंट आपको hashtag W I women versus N Z women लिखना है और विनर का डिस्ट्रीब्यूशन आपके लिए ऐसा रहेगा। और तीन से ज़्यादा विनर हुए तो क्लैश में इसका टाइमिंग के अकॉर्डिंग आंसर पहले होगा, उसको विनर अनाउंस किया जाएगा। तो एडिटेड आंसर अलाउड नहीं है और मल्टीपल आईडी से भी कमेंट अलाउड नहीं है। कई यूज़र मल्टीपल आईडी से कमेंट करते हैं, वो अलाउड नहीं है। देखो अब आते हैं वेन्यू पे। जो वेन्यू है वो है शारजा क्रिकेट स्टेडियम शारजा में, और वेदर जो है वो क्लियर है, रेन का कोई भी थ्रेट नहीं है। ये थ्रेट हमें पूरे वर्ल्ड कप में नज़र नहीं आया, तो वो अच्छी चीज़ रही है। इन्वेस्टमेंट जो रहेगी गुड रहेगी और पैटर्न जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस मैच में। मेरी सारी इन्वेस्टमेंट जो रहेगी वो टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में रहेगी इस मैच में, बाकी zero percent seven plus four में। टीम कौन सी जीतेगी, कोई भी टीम मैच विन कर सकती है, आप किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। कि वेस्ट इंडीज़ ने इंग्लैंड को बाहर कर दिया और अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को बाहर कर दिया, तो अब मतलब टीवी वाला वर्ल्ड कप जो है बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड रहा है।
और अगर बात की जाए तो यहाँ पे फॉर्मेट T20 का एक्सपेक्टेड स्कोर 120 प्लस पार मिनिमम होना चाहिए। टाइमिंग जो है वो इंडिया के अकॉर्डिंग साढ़े सात बजे मैच रहेगा और जो यहाँ का लोकल टाइम है वहाँ पे छः बजे इवनिंग में, डेढ़ घंटे का फ़र्क है, मतलब day night day night match नहीं है, नाइट मैच है, ध्यान रख के चलना। बाकी पिच रिपोर्ट जो है वो batting friendly batting friendly track है, मतलब सॉरी बॉलिंग फ्रेंडली। यहाँ पे बॉलर्स ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं, बैटिंग अभी तक आपने देखा होगा कि through out the tournament batting करना उतना ईजी नहीं रहा है। और इस खास कर से शारजा में तो देखो पूरा वर्ल्ड कप जो है दो जगह हुआ है, दो वेन्यू में, एक शारजा में एक दुबई में हुआ है। देखो शारजा में जो है वो दुबई में तो फिर भी चलो बैटर जो है वो अच्छी बैटिंग कर लेते, कई बार एक एक सौ साठ एक सौ सत्तर बने हैं, बट शाह शारजा की बारी आती है, शारजा में उतना हाई स्कोर हमें देखने को नहीं मिला है। अब इसके बारे में बात करते हैं, इन स्पिनर्स ने एंजॉय किया यहाँ पे। अभी अपने रिसेंट इससे वर्ल्ड कप से पहले भी जो अफ्रीका वर्सेस अफगानिस्तान की वन मैन्स की बात कर रहा हूँ, मैन उनकी टी वनडे सीरीज़ हुई थी, उसमें आपने देखा होगा कि वहाँ भी स्ट्रगल कर रहे थे स्पिनर के अगेंस्ट बैटर्स। और सेकेंड इनिंग में पिच जो है वो और भी स्लो हो जाती है। और अभी तक सोफा टूर्नामेंट में दस मैच हो चुके हैं इस ग्राउंड पे वुमेन वर्ल्ड कप में। पाँच बार पहले बैटिंग तो पाँच बार बैटिंग सेकंड ने जीता है। टोटल दस मैच जो इस वर्ल्ड कप हुए हैं तो उसमें पाँच बार पहले तो पाँच बार बाद में। तो ऐसा रहा है कि स्टार्टिंग के मैचेस में क्या रह रहा था कि पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज मिला था, बट लास्ट चार में से तीन मैच ऐसे रहे हैं जहाँ पे चेस करने वाली टीम जीत रही है। तो इससे पता चलता है कि बैटिंग बाद में थोड़ी बेटर हो रही है, क्योंकि पिच जो है वो कंपैरेटिवली अब पहले से बेटर होती जा रही है। अब देखो सेम ट्रैक अगर ये यूज़ करने वाले हैं तो सेम ट्रैक पे अगर आप एक ही ट्रैक को बार बार रिपीटेडली यूज़ करोगे तो वो ड्राई होती है और फिर क्रैक्स होते हैं, तो इसके कारण वो पिच बैटिंग के लिए थोड़ी टफ हो जाती है। अब जब एक ग्राउंड होता है उस पर एक ही पिच नहीं होती, इस पर होती है मल्टीपल पिचेस। अब देखो हर पिच का नेचर अलग होता है, वो टॉस के टाइम पे हमें पता चल पाएगा कौन से पिच पे मैच है, तो वो जानना इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक फिलहाल ऐसा रहा है कि पाँच बार पहले बैटिंग तो पाँच बार चेस करने वाली टीम ने जीता है। अगर टीम को लगेगा कि पिच बाद में स्लो हो जाएगी तो वो पहले बैटिंग कर लेगी, और अगर टीम को लगेगा शायद बाद में ड्यू आएगी तो वो बाद में बैटिंग करना पसंद करेगी, क्योंकि ड्यू के जब आती है अंडर लाइट्स बैटिंग करना आसान हो जाता है। और टोटल दस मैच जो वर्ल्ड कप में हुए हैं, एक सौ पंद्रह विकेट्स टोटल कंबाइंड गिरे हैं, जिसमें से thirty nine wicket fast bowlers तो सेवेंटी सिक्स स्पिनर्स ने लिए हैं। तो ऑलमोस्ट देख पा रहे हो कि थर्टी नाइन का डबल वैसे सेवेंटी एट होता है, मतलब फास्ट बॉलर से ऑलमोस्ट डबल विकेट ज़्यादा लिए हैं यहाँ पे स्पिनर्स ने। तो इस शारजा के जो ग्राउंड है या वेन्यू है, इस पे स्पिनर्स ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं। दुबई में फिर भी ये था कि फास्ट बॉलर स्पिनर्स में उतना डिफरेंस नहीं था, बट यहाँ पे जो अगर देखोगे तो डिफरेंस बढ़ जाता है। स्पिनर्स जो है शारजा में ज़्यादा डोमिनेट करते हैं। बाउंड्रीज की डायमेंशन जो रहेगी अड़सठ से तिहत्तर मीटर के अराउंड रहने वाली है स्ट्रेट, और सामने से जो है वो स्क्वायर की जो रहेगी लेग साइड ऑफ साइड की अट्ठावन से तिरसठ मीटर की।
अगर आप हिस्ट्री के टॉप टेन विकेट टेकर्स की लिस्ट निकालोगे तो उसमें छः स्पिनर्स है और चार फास्ट बॉलर। तो हिस्ट्री भी बताती है कि यहाँ पे स्पिनर्स ज़्यादा डोमिनेट करते हुए नजर आए हैं। एग्जैक्ट पिच रिपोर्ट मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, वो टॉस के टाइम पे पता चल पाएगा कि पिच कौन सी पिच पे मैच है और पिच का इस मैच में नेचर क्या रहेगा। क्योंकि कोई पिच जो रहती है वो ब्लैक सॉइल की होती है, कोई रेड सॉइल की होती है, किसी पे ड्राइनेस ज़्यादा होता है, किसी पे घास ज़्यादा छोड़ी होती है, किसी पे मॉइस्चर ज़्यादा होता है। टॉस का जो रिजल्ट रहेगा मुझे लगता है टीम पहले बैटिंग भी कर सकती है और वो मेजर देखा जाएगा, बट पिच जो है स्लो डाउन होती है क्योंकि बाद में जनरली देखा गया है। और दस में से पैसे अभी रिसेंट पाँच बार पहले तो पाँच बार सेकंड ने जीता है। हेड टू हेड में आज तक हिस्ट्री में न्यूजीलैंड वुमेन और वेस्ट इंडीज़ वुमेन बाईस बार आमने सामने भिड़ी है, जिसमें से सत्रह बार न्यूजीलैंड तो पाँच बार यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ ने जीता है। तो आप देख पा रहे हैं बहुत बड़ा डिफरेंस है। आप देख पा रहे हैं न्यूजीलैंड ने कितने मार्जिन से यहाँ पे मैच जीता है यहाँ पे, और मतलब न्यूजीलैंड का जो विनिंग रेशियो बहुत ज़्यादा है। तो मतलब जब भी वेस्ट इंडीज़ और न्यूजीलैंड का मैच होता है तो न्यूजीलैंड डोमिनेट करती है। बट कह रहे हैं कि वर्ल्ड कप में दोनों टीम आमने सामने चार बार भिड़ी है, जिसमें दो बार वेस्ट इंडीज़ तो दो बार न्यूजीलैंड ने जीता। तो वर्ल्ड कप वाले जब आते हैं तो दोनों टीम आमने सामने टक्कर की होती हैं, कोई किसी पर भारी नहीं है। वुमेंस में जो रिकॉर्ड है T20 का, टोटल उन्नीस मैच खेले गए हैं शारजा के ग्राउंड में आज तक हिस्ट्री में। दस बार पहले बैटिंग तो नौ बार सेकंड ने जीता है। और उन्नीस मैच अभी तक इस ग्राउंड पे हिस्ट्री में हुए हैं वुमेंस के, जिसमें से सोलह बार तो डेढ़ सौ के भी ऊपर स्कोर नहीं गया। ये एक चीज़ बताती है कि ये हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है, क्योंकि उन्नीस में से सोलह मैच में तो यहाँ पे डेढ़ सौ के ऊपर भी स्कोर नहीं गया है। और वन फिफ्टी से वन सेवेंटी के बीच में तीन बार गया है और एक सौ सत्तर के ऊपर तो आज तक हिस्ट्री में नहीं गया यहाँ पे वुमेंस क्रिकेट में। तो इससे बदलता है कि चाहे जितना मर्जी बैटिंग के लिए अच्छे पेज बना लो, एक डेढ़ सौ ही बन जाए तो बहुत बड़ी बात है। एवरेज स्कोर यहाँ पे एक सौ बीस है डोमेस्टिक में और वनडे में एक सौ पचहत्तर था। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे वुमेंस में बाकी women average run पर विकेट ट्वेंटी, हर बीस रन के बाद ऑन एन एवरेज विकेट गिरती है। एवरेज रन पर ओवर ट्वेंटी, अगर बीस ओवर से मल्टीप्लाई कर दोगे सिक्स को तो वन ट्वेंटी आपका एवरेज स्कोर निकल के आता है। बेस्ट बॉलिंग फिगर सना मीर के चौदह रन देके चार विकेट, जो कि पुरानी प्लेयर है यहाँ पे, रिटायर्ड प्लेयर हो चुकी है पाकिस्तान की। अभी रिसेंटली सत्रह रन देके चार विकेट इसी ग्राउंड पे करिश्मा रहमाक ने लिए हैं और वो वेस्ट इंडीज़ की बॉलर है, ध्यान रख के चलना। और हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर यहाँ पे सोफी डिवाइन का सत्तर, बट इसी ग्राउंड पे मैया बुशर ने रिसेंटली दो दिन पहले, तीन चार दिन पहले सिक्सटी टू स्कोर किया था स्कॉटलैंड के against. Highest individual score team का एक सौ इक्यावन है और लोएस्ट जो रहा है टीम का सिक्सटी नाइन है। बाई की जो पिक रहेगी, अगर वेस्ट इंडीज़ वुमेन पहले बैटिंग करे किसको बाय करना है, अगर पहले बॉलिंग करे किसको बाय करना। देखो अगर वेस्ट इंडीज़ की टीम पहले बॉलिंग करती है तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे है एफी फ्लैचर या फिर रहमा को लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर दिया, इसलिए मैं इतना नहीं बोलूँगा। एफी फ्लैचर पर फोकस करना। इसके अलावा आप थोड़ा फोकस और कर सकते हो यहाँ पे हीली मैथ्यू पे। बाकी अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर बॉलिंग करती है न्यूजीलैंड की तो फिर न्यूजीलैंड के बॉलर से मैं रिकमेंड आपको करूँगा आप जा सकते हो कार्सन के साथ या फिर अमीली कर के साथ। बाकी इस ऐप के बारे में बताने चलूँगा तो बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी, इसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है। आई बटन पे ऊपर इसका लिंक मिल जाएगा, जाके क्लिक करके देख लेना, बहुत अच्छी ऐप है। अगर इसमें कॉन्सेप्ट सीख गए एक बार, सिर्फ एक प्लेयर लेके भी आप अच्छा खासा विन कर सकते हो, तो डेफिनेटली अगर सीख गए तो साइड बाई साइड अच्छा अर्न कर सकते हो। देखो न्यूज़ वेस्ट इंडीज़ के बारे में बात किया है तो उन्होंने लास्ट मैच इंग्लैंड को हरा के सरप्राइज कर दिया। और वेस्ट इंडीज़ देखो आज तक वुमेन वर्ल्ड कप में ना तीन ही टीम ने वर्ल्ड कप जीता है। अब देखो एक बार जीता वेस्ट इंडीज़ वुमेन ने 2016 में, और एक बार जीता है 2009 के आसपास इंग्लैंड ने। अभी तो उसके अलावा जितने ही वर्ल्ड कप हैं वो ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने जीते, तो तीन ही टीम जीती हैं। तो वेस्ट इंडीज़ को अब हल्के मत लेना, एक बार वर्ल्ड कप जीत चुकी हैं। और अगर बात किया तो यहाँ पे टोटल अभी तक देखोगे तो चार मैच हुए हैं जिसमें तीन मैच जीती हैं, एक मैच हारी है। वो भी मैच हारी थी पहला ही आई थिंक अफ्रीका के अगेंस्ट। पॉसिबल Playing 11 जो है वो है यहाँ पे Hayley Matthew right hand batter, off spin bowler, पचानवे मैच ये T20 करियर के स्टार्ट से पच्चीस की एवरेज, तेईस सौ रन, पचानवे मैच में अट्ठानवे विकेट्स। कैप्टन ने टीम की पचास रन बनाए लास्ट मैच, उससे पहले चौंतीस, आठ और दस। धीरे धीरे फॉर्म पकड़ी है अपनी, बॉलिंग से अपने चार ओवर कंप्लीट करेंगी, चार विकेट लिए हैं, तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए परफेक्ट ऑप्शन है इस मैच में हेली मैथ्यूज। और मैंने आपको एक लास्ट मैच बताया भी था कि लास्ट ईयर सेम टाइम पे ऑस्ट्रेलिया गई थी वेस्ट इंडीज़ की टीम। आप पता है ऑस्ट्रेलिया कितनी स्ट्रांग है, वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में जाके ऑस्ट्रेलिया को हरवाया था यहाँ पे एक मैच, और उसमें तीन मैच की सीरीज हुई थी T20 में, जिसमें एक मैच में हेली मैथ्यूज ने सेंचुरी की थी और तीन मैच में टोटल तीन सौ से ऊपर स्कोर किया था। तो हेली मैथ्यूज उस टाइप के प्लेयर है, अगर दिन होगा तो फिर किसी और को जलने की जरूरत नहीं, अपने दम पे मैच को वन साइड कर सकती हैं। तो इसलिए कैप्टन और कैप्टनसी की अच्छी ऑप्शन है। क्यूना जोसेफ ने लास्ट मैच में अगर बात किया तो एक ऐसी इनिंग खेली है जो मतलब टीम को फाइनल तक, सेमीफाइनल तक लाई है, बट उसमें तीन से चार कैच भी छूटी हैं। तो लक का बहुत अच्छा साथ था यहाँ पे क्यूना जोसेफ का लास्ट मैच में। उसी टाइप की मुझे लगता है इस मैच में फियरलेस के इनिंग खेलने वाले, बट मुझे लगता है कि यहाँ पे फील्डिंग जो है न्यूजीलैंड की थोड़ी बेटर है, तो मुझे लगता है कि कैचेस नहीं छूटने चाहिए। बाकी एक से दो ओवर बॉलिंग भी कर लेते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो एक अच्छी एसेट से टीम के लिए अपनी टीम में कंसिडर भी कर सकते हो। बट बैटिंग से मुझे उतनी एक्सपेक्टेशंस नहीं आ रही है इस मैच में। बॉलिंग से फिर भी एक दो ओवर डाल के बाई चांस एक विकेट ले लो, वो बात अलग है। अपने T20 करियर की परफॉर्मेंस ही है। बाकी यहाँ पे एक से दो ओवर मैक्सिमम करे, उससे ज़्यादा करे भी नहीं है। बाकी यहाँ पे है Shermaine Campbelle, right hand batter, wicket keeper. अब देखो जो उनकी विकेट कीपर न्यूजीलैंड की, उनका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे गेज का, इसलिए कैम्बल इंपॉर्टेंट बन जाती है। और बैटिंग भी हंड्रेड परसेंट आई जाएगी, प्लस विकेट कीपर तो कह देंगे स्टंपिंग के पॉइंट ही मिलेंगे। पंद्रह की एवरेज है, पहले बॉलिंग करती थी, एक सौ पैंतीस मैच में चौंतीस विकेट्स हैं। बाकी है Deandra Dottin, right hand batter, fast bowler, 126 मैच में सत्ताईस सौ रन है, छब्बीस की एवरेज, इकसठ विकेट। मैं पहले मैच से कहते हुए आ रहा हूँ कि मेरी फेवरेट प्लेयर है डिएंड्रा डॉटिन, क्यों है बता चुका हूँ। लास्ट दो मैच आपने देख लिया होगा। अब लास्ट मैच में तो बॉलिंग करने लगे, जो कि मेरे लिए बहुत, मतलब बोलूँगा कि मैं पर्सनली चाहता हूँ कि डेंड्रा डॉटिन बॉलिंग करे ताकि वेस्ट इंडीज़ की टीम की बॉलिंग और स्ट्रांग हो जाती है, क्योंकि डेंड्रा डॉटिन का होना ही बहुत बड़ी बात है टीम में। और ये ऐसी प्लेयर है, मतलब अड़तीस बॉल में इनकी T20 में सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी है। इनका मैटर नहीं करता, सामने किसी भी टीम को खड़ा कर दो, अगर इनका बल्ला चलेगा तो फिर ये वन साइड कर सकते हैं। और लास्ट में सत्ताईस रन के बहुत इंपॉर्टेंट, तीन ओवर में एक विकेट भी लिया। उससे पहले उन्नीस अट्ठाईस रन की इनिंग्स खेली, पहले बॉलिंग नहीं कर रही थी। लास्ट मैच में बॉलिंग करने का मतलब ये है कि अब एज एन ऑलराउंडर खेलेंगी तो मैं रिकमेंड कर सकता हूँ कि आप वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। बहुत डेंजरस प्लेयर है, इनके बॉलिंग करने से टीम की टीम की स्ट्रेंथ और बढ़ गई है। बाकी यहाँ पे है Chinelle Henry, right hand batter, fast bowler. ठीक है, एवरेज टूर्नामेंट है, चार मैच सिर्फ एक विकेट लिया है, बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Mini grand league, grand league के लिए मैं रिकमेंड करूँगा। डेथ ओवर में टीम बॉलिंग नहीं करवाएगी, नई बॉल से बॉलिंग करवा रही है। डेथ ओवर के लिए इनके पास और भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। छप्पन मैच है, चार सौ इक्कीस रन है, चौदह के आज उन्नीस wicket. Aaliyah Alleyne right hand batter है, फास्ट बॉलर है, इकतालीस मैच में तीन सौ छः रन, तेरह विकेट, चौदह विकेट, तेरह के एवरेज चौदह विकेट। और जो आलिया लेन को खिलाने का मतलब जो है, अभी देखो चार मैच खेलिए विकेट नहीं मिला है, बट इनको टीम ने डेथ ओवर्स में ही रखा हुआ है। अगर टीम को लगेगा कि किसी स्पिनर्स से डेथ ओवर में बॉलिंग नहीं करवानी तो आलिया लेन डेथ ओवर में अच्छी बॉलिंग करती है, फास्ट बॉलर है, तो ये Grand League में ट्राई कर सकते हो। शीडन नेशन की बहुत पुरानी प्लेयर है, एज अ बैटर खेलेंगी, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं है, ऊपर नीचे हो रहा है। जेम्स को भी पहला मैच खिलाया, उसके बाद लास्ट मैच खिलाया, ठीक है, बट उतनी फिक्स नहीं है कि कितने ओवर करेंगे, साथ ही साथ ये नहीं पता है बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा, इसलिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहती। एफी फ्लेचर मैं बोलूँगा कि इनकी टीम की सबसे एक्सपीरियंस और सबसे क्वालिटी स्पिन बॉलर है। बाकी अगर बात किया चार मैच में सोफा इन्होंने आठ विकेट लिए, मैं लेके ज़रूर जाने वाला हूँ, लेग स्पिन बॉलर है। ए मुनीस सर को खिलाया पर कुछ खास किया नहीं अभी तक, दो मैच में कोई विकेट मिली नहीं है। करिश्मा रहमा काफ़ी अच्छी है और बॉल को कभी लेग स्पिन कभी मतलब मतलब वेराइटीज़ है बॉलिंग में काफ़ी सारी, और अभी तक फ़िलहाल अच्छी बॉलिंग है। इस ग्राउंड पे सबसे बढ़िया बॉलिंग फिगर रहा इस टूर्नामेंट में, सत्रह रन देके चार विकेट, और मुझे लगता है टीम में डेथ ओवर में बॉलिंग करवाएगी तो इंपॉर्टेंट बनेंगी। अब देखो डेथ ओवर में टीम हेली मैथ्यूज, आलिया लेन और यहाँ पे डॉटिन से बॉलिंग करवाएंगे। बेंच में यहाँ पे है स्टेफनी टेलर, जो कि लास्ट टाइम जब West Indies T20 World Cup जीती थी दो हज़ार सोलह में, तो इनकी कैप्टन जो थी वो स्टेफनी टेलर ही थी। और टेलर भी एक ब्रिलियंट ऑलराउंडर है और वो भी काफ़ी टाइम से बॉलिंग नहीं करे, वैसे अपने एक सौ तेईस के मैचेस में इंटरनेशनल में अट्ठानवे विकेट्स हैं, बट ये इंजर्ड हो गई थी लास्ट टू लास्ट मैच अब I think Pakistan के अगेंस्ट। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे स्टेफनी टेलर अगर आती है तो सीधा ओपन करने के चांस भी रहेंगे अगर फिट होती है तो। दो मैच में ये इनिंग्स आई, forty four not out और twenty seven not out. Cornell fast bowler team अच्छा करे, चांस बन नहीं पाएंगे। चौहत्तर मैच में इक्यावन मंगरू है, then यहाँ पे क्राफ्टन है।
इंपॉर्टेंट मैथ्यूज, आप चाहो तो जोसेफ कह सकते हो। कैम्बल सेफ ऑप्शन रहेंगे विकेट कीपिंग में, डॉटिन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, Henry mini grand league grand league, Alia grand grand league risky, Fletcher के साथ जाऊंगा और रहमा का अच्छी ऑप्शन। बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे न्यूजीलैंड के बारे में चार में से तीन मैच जीती है, एक मैच हारे थे और ये जो मैच हारे थे I think ये भी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट ही हारे थे। पॉसिबल Playing 11 जो Suzie Bates right hand batter fast bowler, और न्यूजीलैंड के इस लाइनअप में सबसे एक्सपीरियंस प्लेयर है जिन्होंने सबसे ज़्यादा मैचेस खेले हैं और तीस की एवरेज है, पैंतालीस सौ से ऊपर रन हो चुके हैं ऑलमोस्ट, अब अट्ठावन विकेट्स भी लिए हैं। पहले ये बॉलिंग भी किया करती थी बट अब एज अ बैटर खेल रही हैं। और मैं पहले मैच से एक चीज़ कह के आ रहा हूँ कि इनकी बस दिक्कत ये आ रही है कि ये बीस पच्चीस के आसपास जैसी पहुँचती है अपनी विकेट थ्रो कर देती हैं, उसको ज़्यादा डीप लेके जाती नहीं है, थोड़ी बॉलें भी कंज्यूम करती है। इनका कोई गेम रहेगा वो रहेगा पच्चीस बॉल छब्बीस रन, रन बॉल खेलती है, जिसके कारण कई बार अगर टीम को बड़ा स्कोर चेस करना पड़ गया तो वो भारी पड़ सकता है। तो रना बॉल गेम खेल रही हैं तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेना चाहो तो ले सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप भी कर सकते हो। थोड़ा रिस्की रहेगा क्योंकि एक्सपीरियंस प्लेयर से ड्रॉप करने का मन भी नहीं करता। प्लीमर राइट हैंड बैटर इकतीस मैच है, दो सौ छियालीस रन है, बारह की एवरेज है। और प्लीमर ने जो बैटिंग की थी श्रीलंका के अगेंस्ट तिरपन रन, बहुत अच्छी बैटिंग की थी। प्लस इंडिया के अगेंस्ट जो भी चौंतीस रन बनाए थे उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल था इंडिया का हारने का, क्योंकि उन्होंने स्टार्ट अच्छा दिया था। तो प्लीमर अंडर नाइनटीन स्टार है, इससे पहले कुछ खास नहीं कर पाए थे, बस इस वर्ल्ड कप में चार में से दो मैच में अच्छी इनिंग आई है, टीम में कंसीडर कर सकते हो। मिनी Grand League में, स्मॉल लीग में रिस्की वाला ट्राई कर सकते हो। अब कर कैप्टन कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन है। कर ने अभी तक सोफा टूर्नामेंट में यहाँ पे दस विकेट ले लिए चार मैच में, बैटिंग से उनतीस चौंतीस, तो ये भी रना बॉल ही खेलती है, मतलब बीस बॉल पच्चीस रन ऐसे टाइप खेलती है। तो कैप्टन कैप्टनसी के लिए एक अच्छी ऑप्शन है हेली मैथ्यूज़ के साथ। बाकी Sophie Devine right hand batter है, फास्ट बॉलर टीम की कैप्टन है। और एमिली करके एक नाम एक रिकॉर्ड है कि इन्होंने कुछ साल पहले दो डबल सेंचुरी लगाई थी वनडे में और साथ ही उसी मैच में पाँच विकेट लिए थे, तो एक यूनिक रिकॉर्ड इनके नाम है। डिवाइन मुझे लगता है कि डॉटिन की तरह बॉलिंग कर सकती है, क्योंकि जो थर्ड मैच रहा था उसमें बॉलिंग की थी और पाकिस्तान के अगेंस्ट जो मैच रहा था, और सत्तावन रन आए थे इंडिया के साथ जो मैच विनिंग इनिंग रही थी लास्ट मैच उन्नीस। तो हम डिवाइन को एज अ बैटर भी खेलेगी तो भी टीम से मिस नहीं कर सकते, क्योंकि ये उस क्वालिटी के प्लेयर हैं। और मेरे ख्याल से वुमेन में डॉटिन, डिवाइन, ये दो तीन ऐसी प्लेयर है जो बहुत पावरफुल प्लेयर इसमें आती हैं। तो सिर्फ एज अ बैटर भी खेलेंगे तो मैं टीम में ज़रूर लूँगा। और थर्ड मैच में बॉलिंग करी है, अब डॉटिन भी बॉलिंग करना चालू कर रही है, ये भी करी तो इसलिए इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। और बाकी बात करें Brooke Halliday left hand batter है, फास्ट बॉलर है, ये एक्टर हो सकती है, क्योंकि टीम को लगेगा कि किसी बॉलर की पिटाई हो रही है पिच के अकॉर्डिंग, स्पिनर पे इतना इफेक्टिव नहीं हो रहा या पिच ज़्यादा स्लो है, उस सिनेरियो में यहाँ पे मुझे लगता है कि हैलीडे का मौका बन सकता है। और हैलीडे जो है वो थोड़ी पेस नहीं रखती बॉलिंग में, ज़्यादा विकेट भी लिए जब बॉलिंग करती हैं, और लेफ्ट हैंड बैटर है और मिडिल ऑर्डर में अच्छी बैटिंग भी कर लेती है। क्राइसिस प्लेयर है, जब भी टीम फंसती है, मैंने कई सिचुएशन में देखा टीम को जीता निकाला भी है।
ग्रीन एज अ बैटर खेल रही है, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। गेस का बैटिंग ऑर्डर नीचे से वेस्ट इंडीज़ के विकेट कीपर के साथ जाएंगे। बाकी है ली ताऊ, राइट हैंड बैटर, फास्ट बॉलिंग की टीम की सबसे बेस्ट फास्ट बॉलर है। अब काफ़ी लोग मायर को प्रेफर कर रहे हैं, बट मैं बोलूँगा बड़े मैच में बड़ी एक्सपीरियंस प्लेयर ही काम आती है। इसमें है ली ताऊ, नब्बे मैच अट्ठासी विकेट इस वर्ल्ड कप में। इंडिया अगेंस्ट जो तीन विकेट लिए उसके बाद सिर्फ एक विकेट मिला, वो भी लास्ट मैच है, बट स्टिल बोलूँगा इंपॉर्टेंट है। रोजमेरी माया और तहु बैटिंग भी अच्छी कर लेती हैं। बाकी रोजमेरी मायर फास्ट बॉलर है और चार मैच है सोफार अभी तक सात विकेट रोजमेरी मायर ने लिए हैं। इंडिया अगेंस्ट चार विकेट लेते, फिर अगले में चार, फिर दो, सॉरी दो, फिर जीरो, फिर एक। बट नई बॉल के साथ पावर प्ले में अच्छी बॉलिंग कर रही है और स्लोअर वन वगैरह भी अच्छी डाल रही है। कार्सन पावर प्ले में काम आएगी, खासकर से क्यूना जोसेफ के अगेंस्ट, जैसे तरीके से वो अटैकिंग क्रिकेट खेलेंगी, पावर प्ले में लगाया जाता है एडन कार्सन को, नई बॉल के साथ अच्छी बॉलिंग करती है। मैं लेने वाला हूँ, अच्छी बॉलिंग कर भी रही है। चार मैच है पाँच विकेट ले चुकी है। फ्रान जोन्स इंपॉर्टेंट बन सकती है, क्योंकि अगर आप क्यूना जोसेफ को हटा दो फिर वेस्ट इंडीज़ की टीम में सारी ऑलमोस्ट लेफ्ट हैंड बैटर आ जाती हैं। अगर नीचे के एक दो प्लेयर हटा दो तो फ्रान जोन्स का जो क्वालिटी है और विकेट टेकर बॉलर भी है, तो इस मैच के एक्स फैक्टर बनेगा और मैं लेके जाऊंगा फ्रान जोन्स को। अब डेथ ओवर में पंद्रह से बीस ओवर के बीच में ताहू कर और मायर बॉलिंग कर सकते हैं। बेंच में यहाँ पे है कैस्पर्क, अगर टीम को लगा कि एक्स्ट्रा ऑफ स्पिनर के साथ जाना है तो फरहान जोनस को बाहर बिठा सकते हैं। यहाँ पे चार मैच चार ओवर में दो विकेट लेते हैं श्रीलंका अगेंस्ट, और मेरे को पर्सनली कैस्पर्क बहुत पसंद है क्योंकि इक्यावन मैच में अस्सी के आसपास विकेट है, जो कि विकेट टेकर बॉलर की लिस्ट में आती हैं। जेस्कर जो कि मिली करके बड़ी बहन है, ये नई बॉल के अच्छी बॉलिंग करती है, पावर प्ले में स्विंग करवाती है, पर उतनी विकेट नहीं निकाल पा रही है, तो इसलिए टीम ने बाहर बिठाया है। बैटिंग भी कर लेती है वैसे। बाकी पेनफोल्ड दस में सात विकेट, पेस इनकी बॉलिंग में, हना रोवे सैंतालीस में एक सौ पचपन रन चौबीस विकेट, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट। अब इंपॉर्टेंट बोलोगे तो यहाँ पे आप बेट्स को ले सकते हो, कर कैप्टन कैप्टनसी का option Devine, mini grand league में हैलीडे, बाकी तहु, उनका बॉलिंग यूनिट मैं बोलूँगा कि इंपॉर्टेंट है। देखो फिलहाल मैं आपको स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की मैं छः टीम देने वाला, आप सेम टीम को किसी भी ऐप पर लगा सकते हो, बट मेरी इन्वेस्टमेंट विजन इलेवन ऐप पे रहती है, जो मेरे साथ तीन चार साल से खेल रहे हैं उनको पता ही है। सबसे खास बात है इस ऐप में नजर आता आज तो कोई इशू है ना तो मैंने अपने यूज़र को आने जो मेरे थ्रू जाते हैं। और जीएसटी फ्री ऐप है, विड्रॉ डिपॉजिट में ट्वेंटी एट परसेंट जो जीएसटी है वो वापस मिलता है, और थर्टी परसेंट जो टी डी एस विड्रॉ पे करता है वो भी आपको वापस करती है कंपनी। तो मतलब आपका डिपॉजिट और विड्रॉ पे जो भी टैक्स है तो उतना आपका सेव हो रहा है, कंपनी आपको वापस करे फिफ्टी एट परसेंट। थोड़ा समझदार बनोगे तो कई बार पैसे का ना जाना ही पैसा का आना होता है, तो ये समझ जाओ कि टैक्स का ना जाना भी आपका सेविंग का प्रॉफिट होना है। तो अगर आप इतना समझ गए तो आपके लिए अच्छा खासा रिजल्ट मिल सकता है, और मैं इसी चीज़ को फॉलो करते हुए अच्छा खासा मेरा प्रॉफिट आता है और अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। इस ऐप में कोई इशू है तो मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपका सॉल्यूशन करवा दूंगा। लिंक मैं ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ। बट साइन अप करते हैं आपको इस ऐप में ReferCode DOCTOR डाल देना, D O C T O R. इससे क्या है कि एक तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, दूसरा हमारे Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाएगा, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी इशू नहीं आएगा। आते भी तो मैं Instagram पे मैसेज कर देना। बाकी आखिर इसकी टीम बाद में दूँ। देखो विजय Dream11 पे जो टीम रहने वाली मेरी ये रहेगी। मैंने यहाँ पे कैम्बल को लिया है, ग्रीन और गेस का बैटिंग ऑर्डर नीचे है काफ़ी।
टेलर आएंगे तो टेलर को कंसीडर कर सकता हूँ, बाकी बेट्स के साथ ऐसे जा रहा हूँ। क्यूनस जोसेफ हिट आउट वाली गेम खेलेंगी, प्लस एक आधा ओवर कर सकती हैं। हॉलीडे आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट वही है कि बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगी वो सिचुएशन में डिपेंड करेगा। प्लीमर अच्छा कर रही है तो आप चाहो तो बेट्स के ऊपर ले सकते हो। बेट्स क्या है कि अब बीस तीस के पास आके रुक जाती है, पर प्लीमर जब स्टार्ट अच्छा मिल जाता है तो फिर पचास के आसपास भी कर सकती हैं। नेशन का बैटिंग ऑर्डर नीचे, यहाँ पे मैथ्यू लिया मैंने, यहाँ पे लिया मैंने कर Dottin, Devine, then Henry power play में कर रही है बॉलिंग इसलिए नहीं ले रहा। अलिया लेन डेथ में कर रही है, बट वो है कि अगर टीम को लगेगा स्पिनर से ज़्यादा पेस नहीं देनी डिवाइन के सामने तो फिर वो शायद अलाइन को नहीं लगाएंगी। फ्लेचर है, ताऊ है, मेयर है, कासन है और फ्रान जोनस मेरी रहेंगे एक्स फैक्टर। इसके अलावा चाहो तो आप यहाँ पे रहमाक के साथ जा सकते हो अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बॉलिंग करे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी ग्राउंड पे सत्रह रन दे के चार विकेट लिए थे। बाकी है जेम्स वगैरह। कैप्टन जो रहेंगी मेरी है, इंदौर में कंफ्यूज हूँ, या तो हेली मैथ्यू से करूँगा या तो मैं कर को करूँगा, दोनों में से कैप्टन कैप्टन रहेंगी। बहुत रिस्क लेने वाले डॉटन की तरफ भी जा सकते हो, बट वो ज़्यादा ही रिस्क हो जाएगा, इन दोनों में से प्रेफर करोगे तो बेटर रहेगा। भाई Grand League की टीम आपको बाद में देखो, विजन इलेवन पे टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन मेरी टीम बिल्कुल सेम रहेगी, कोई चेंज मैंने किया नहीं है, सारी इन्वेस्टमेंट रहेगी। इस मैच में सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ। ये मेरी Grand League की टीम वन रहेगी, ये सोच के बनाया कि अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करती है मैच को वन साइड विन करती है, वो सोच के। ये टीम मैंने सोच के बनाई कि अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बॉलिंग करती है और मैच को वन साइड विन करती है। ये टीम मैंने सोच के बनाई कि बॉलिंग फ्रेंडली मैच होगा जहाँ पे बॉलर डोमिनेट करेंगे। ये टीम मैंने सोच के बनाई कि बैटिंग फ्रेंडली मैच होगा जहाँ पे बैटर डोमिनेट करेंगे। ये रैंडम टीम बनाई, ज़्यादा कुछ सोचा नहीं है। बाकी फाइनल जो टीम होगी स्मॉल लीग Grand League की आफ्टर टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूँ। Telegram channel ध्यान से ज्वाइन कर ले, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे Telegram channel ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। मिलता है फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। की वीडियो अच्छी लगे लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और Giveaway में पार्टिसिपेट जरूर करते रहना। जय हिंद दोस्तों, बाय। वीडियो अच्छी लगे तो।